ये क्या है? इसका बाकी वचन के साथ ठीक समायोजन होना है और फिर परमेश्वर इससे सत्य प्रमानित करता है, समझे? परमेश्वर को किसी अनुवाद की अवशक्ता नहीं, वो स्विम अपना अनुवादक है, वो अपना अनुवाद जो उसने कहा उसे घटित करने के दौरा जो घटित होता है, करता है जैसा कि उसने आरम में कहा, उजियाला हो जाए, और वहाँ उजियाला था, इसके अनुवाद की कोई अवशक्ता नहीं, ये परमानित है अब उसने इन अन्द के दिनों में निश्चित प्रतिग्या की है, वचन में, क्यों? ये वो था कि इस परकार से येशु परमेश्वर का पुत्र था, उसने उसे भेजने की प्रतिग्या की है जब वो अपने दिनों में यहां पिर्थवी पर था और लोग उस पर विश्वास नहीं कर सके, उसने कहा पवित्र शास्तर में ढूंडो, क्योंकि तुम सोचते हो कि उसमें अनंत जीवन है, और ये वे हैं जो मेरी गवाई देते हैं यदि मैं अपने पिता के काम ना करूं, तो मेरा विश्वास ना करो, परनतु यदि तुम मेरा विश्वास नहीं कर सकते, तो कारियों का विश्वास करो, जो मैं करता हूं, क्योंकि वे गवाई देते हैं कि मैं कौन हूं अच्छा तो फिर वेसली के युग में वे काम जो उसने किये इस बात की गवाई दी की वो कौन था लूथर के युग में सुधार पर क्यों निश्चे ही इसने गवाई दी की वो कौन था पेंतिकोस्तल के दिनों में वर्दानों का फिर वापस आना अन्य भाशाएं बोलना शेतान को बाहर निकालना और वर्दान क्यों इसने गवाई दी इस विशे में कोई उपहस नहीं लोगों ने कहा जब ये पहले पहल उठा मैंने पेंतिकोस्त का इतिहास पड़ा है उन्होंने कहा ये अधिक समय तक नहीं चल सकता ये जल जाएगा ये अब भी जल रहा है क्यों? क्यूंकि आप इसे कभी भी बुझा नहीं सकेंगे परमिश्व ने कहा ये होगा ये वचन का वो भाग है और आप और अधिक इसे बाहर नहीं निकल सकेंगे और तब जब दुल्हन को बुलाया जा रहा था तो आप इसे कैसे बाहर कर सकते थे? ये वचन के प्रगटी करन का प्रकाशन था जो सच हुआ और हम उस दिन में रह रहे हैं परमिश्वर की महिमा हो अपने सेम के भीद का प्रकाशन अब उठा लिया जाना केवल ये उठा लिया जाना जिस विशे में हम बात कर रहे हैं ये केवल दुल्हन के लिए है याद रखें बाइबल ने कहा और बाकी मरे वे हजार वर्ष के लिए ना जी उठे ये माहन रैप्चर उठा लिया जाना मित्रो अगर उठा लिया जाना नहीं हैं तो हम कहा हैं हम क्या करने जा रहे हैं हम किस यूग में जी रहे हैं हमारे पास कौन सी प्रतिक गया है एक उठा लिया जाना होने को है बाइबल कहती है ऐसा होगा और यदि ये केवल चुने के लिए होगा चुनी हुई महिला इस दिन में दुलहन ये कलीशिया का खिचाओ कलीशिया शब्द का अर्थ है बहार बुलाए हुए जैसे मुसा ने एक रास्ट में से एक रास्ट बुलाया पवितरात्मा कलीशिया में से एक दुलहन बुला रहा है एक कलीशिया कलीशिया में से हर नामधारी में से सदस्य दुलहन बना रहा है दुलहन विरिक्ष ये है टेप में दुलहन का विरिक्ष दुलहन बाहर आ रही है बुलाई हुई और यही वाला जो की दुलहन का विरिक्ष है बलकि एक दुलहन यही है जो उस उठा लिये जाने में जाने वाले हैं वो कुछ नहीं केवल दुलहन है चुने हुए आरंब से परमेश्वर के दौरा जाने हुए पिता के आत्मिक जीन मैं यहां जरा एक मिनिट के लिए रुकूँ यह सोचते हुए अधिर हो रहा हूँ मैं आपको रोकने जा रहा हूँ आपको अधिक समय तक रोकने जा रहा हूँ परन तु ध्यान दें आप में से प्रतेक लोगों में कि आप जानते हैं वर्षों पहले कि आप जनम लेते आप अपने पिता के जीन के समान थे यह ठीक बात है एक जीवांश एक बीज आपके पिता में था जो की नर लिंग से आया ना की इस्तरी से समझे मादा अंडा उपलब्द करती है एक सेने का धरातल परन तु जीवांश से आता है अब कहें मेरे पिता में यहां मेरा पुत्र बेठा हुआ है जब मैं सोला वर्ष का था मेरा पुत्र मुझ में था मैंने उसे नहीं जाना परंतु वो वहां था अब उस सेने के आधार से होते हुए उस पवित्र बंदन से होते हुए वो उस छवी में बदल गया मैं उसे जानता हूँ मैं उसके साथ संगती कर सकता हूँ और वो ठीक उस समय में आया जब सही समय है अब इस परकार से आप में यदि आपके पास अनजीवन है तो आप परमेश्वर में इसके पहले की कभी संसार होता आप एक भाग थे परमेश्वर के एक पुत्र परमेश्वर का फल उसे उस पुत्र का ठीक ठीक मालूम था कि आप आ रहे थे उसने आपको उस युक के लिए ठेहरा आए था कि ये हो और कोई दूसरा नहीं ले सकता था चिंता नहीं कितने भी नकल करने वाले हो और आदी आदी आपको वही होना है क्योंकि वो जानता था कि आपको वहां होना है अब आप प्रगट हुए हैं अब आप उसके संगती कर सकते हैं और यही जो वो चाहता है वो संगती की प्रतिक्षा में हैं कि अराधना करें परन्तो यदि आपका जीवन ने नहीं किया सदा से परमेशन में एक गुण थे तो आप बस एक मसीहत की नकल हैं समझें वे वहां पर करोडों करोडों होंगे वे बस मसीहत की नकल करेंगे हाल ही में जो मैंने टिपनी की मैं वहां देमाश शेकरियन को देख रहा था जब वे पशूओं में मिलावट कर रहे थे उस परकनली यादी को देखें जो कि डॉक्टरों के दोरा लिये गए थे इन चीजों पर ध्यान कर रहे थे नर के सोभाविक उत्खलन से वहां से लगबग लाखो शुक्राणू आते हैं नर में से हर बार और मादा से कुछ लाखो अंडे आते हैं उसी समय परंतो क्या आप जानते हैं वहां छोटे छोटे जीवांश घूमते हैं उन में लाखो परंतो केवल एक ही जीवन के लिए अविश्क्त होता है और केवल एक अंडा ही उपजाओ होता है और वो छोटा जीवांश उन सारे दूसरे जीवांशों के पास से रेंगता हुआ उन सब के उपर से होते हुए वैसे ही दिखाई परता है और उनके उपर से होते हुए और उस उपजाओ अंडे को पा लेता है और उसमें रेंग कर चला जाता है और फिर सारी बाकी मर जाते हैं क्यों कौरी के जनम के विशे में बात करते हैं ओ ये कोई आदा भेद पूर्ण सभाविक जनम नहीं कैसे परमेशर के दोरा पहले से अवी शक्त पहले से ठेरा हुआ है अब वहां पीछे आरम में वहां पीछे वर्षों पहले इसके पहले की समय आरम होता यदि आप नया जनम पाई हुए मसीही हैं आज रातरी तब आप परमेशर में थे अपने पिता में यही कारण है जब आप इस जीवन में आए और मसीहत को अपनाना भई हर चीज गलत चल रही है आपको आश्चरी है कि यह ऐसा क्यूं है और यह सब यह आप इस पर आश्चरे करते हैं परंतो एक दिन किसी चीज ने आपके उपर प्रभाव डाला यह क्या था वो जीवन जो वहां पर था आरम से और यदि यह जैसे मेरी उकाब की छोटी कहानी के समान इसे ढूंडता है उसकी माँ उकाब को ढूंडती है अपने उस पर मुझे परचार करते सुना होगा कैसे वो छोटा उकाब अंडे से निकला मुर्गी के नीचे परंतो वो उसकी आदतें उने खिलाने का यतन करना उन चूजों को वो छोटा उकाब उसे हजम नहीं कर सका क्योंकि वो चूजा नहीं था आरंब से तो भी वो उन चूजों के साथ दड़बे में था और चूजों का अनुकरन किया परंतो वो वो वहाँ पीछे कूड़े के स्थान में कुरे देगी और छोटाओं का इसमें नहीं टिक सका परंतो हर बार वो कुड़क की आवाज करेगी और सब सारे छोटे चूजे जाते हैं इसलिए वो भी जाएगा परंतो एक दिन उसकी माँ ये जानती है कि उसने दो अंडे दिये थे एक नहीं कहीं तो दूसरा भी होना चाहिए वो उसे ढूनने निकली चारो और उड़ रही थी गोले में अंततव पीछे कुड़े की ओर आई और उसने अपना बालक पाया वो अपने बच्चे के लिए चिल आई ये वो आवास थी जिससे उसे अनुभा हुआ ये ये कुछ ठीक मालूम पड़ता है ये ही जिसको वो ढूंड रहा था देखिये और तब उसने अनुभा किया कि वो चूजा नहीं था वो एक उकाब था और इसी प्रकार हर नया जनम पाया हुआ मसीही जब आते हैं मैं चिंता नहीं करता कि आप कितने नामधारियों के सदस से रहे हैं कितने नाम अपने अपने नाम लिखवाए हैं और आदी आदी जब वो वास्तविक परमिश्वर का वचन परमानित हुआ और आपके सामने इस परकार से सच्चा बना आपने ठीक वही अनुवर किया कि आप एक उकाब हैं क्योंकि मुर्गी का ये कुड़क कुड़क करना आप इसके सदस से बनें और ऐसे और वैसे हो जाएं ये निरर्थक है ये वास्तविक है वचन से वचन मिलता है जब जीवांश मादा के गर में आता है ये नहीं लेता आप अपने पिता से ही जीवांश नहीं हो जाते हैं और फिर अगले बार आप कुड़े से जीवांश होते हैं और फिर अगले में बिल्ली से और अगली में चूजे से ये सारा का सारा मनश्य की जीवांश है और येशु मसी की दे वो दुल्हन उसके दे का भाग है जो की होगा वो वचन था और दुल्हन को भी वचन ही होना है वचन वचन के साथ मिलता है वचन से मिलता है लूथर का नयाय चित वैसली का पवित्रे करन पेंटेकोस्टल का पवित्रा आत्मा का बबतिस्मा वर्दानों का वापस आना और बाकी सब का इसके साथ जाता है समझे इसे वचन के उपर वचन होना है जीवांश के उपर जीवांश जीवांश जीवन के उपर जीवन ताकि दुल्हन का पूरा रूप और कद लेकर आए प्रभ येश्व मसी का अब याद रखें आप एक फल थे और अब बात ये है जब हम इन चीजों को पाते हैं कि मसी अपनी दुल्हन के लिए आ रहा है अब कैसे हम उस दुल्हन में आते हैं यही प्रशन है बहुत से कहते हैं हमारी सभा के सदद से हो जाओ उन में से एक विशेश प्रकार का वक्तिस्मा चाहता है एक ये करवाना चाहता है या वो एक ने कहा आपको अन्य भाशा में बोलना ही है या फिर आपको नहीं मिला दूसरे वाले ने कहा आपको अन्य भाशा नहीं बोलना है ये वाला कहता है आपको आत्मा में नाचना है ये कहता है आपको चिलाना चाहिए ये समिदना हुई तो ठीक है और फिर तब तब भी ये गलत है कैसे एक मनशे जो की या एक स्तरी या एक बच्चा परमेशवर का जिसने परमेशवर के आत्मा से जनम लिया है और परमेशवर के वचन का इंकार करता है जबकि परमेशवर सुम अनुवाद करता और ये कहता है ये ही है मैंने ये परतिग्या की है ये यहाँ पर है ये इसे बिलकुल इस पस दिखता है जितना हो सकता है क्यों वे देखने के लिए विवश है समझें कैसे मसी अपने ही वचन का इंकार कर सकता है और यदि मसी आप में है तो ये अपने ही वचन का इंकार नहीं कर सकता तो फिर हम इस देह में कैसे आते हैं पहला कुरंटियों 12 एक ही आत्मा के द्वारा हम सब ने इस देह में बप्तिस्मा लिया एक ही पवित्र आत्मा के द्वारा कि यदि आप लिखना चाहते हैं तो ये पहला कुरंटियों 12 ए 13 और एक ही आत्मा के द्वारा हम सब ने बप्तिस्मा लिया और आत्मा में मसी का जीवन है क्या ये ठीक बात है मसी का जीवन और किसी भी बीज का जीवन जो की वो वचन बीज था बीज का जीवन लाता है आप समझें यदि वो जीवन बीज में है और ये पवित्रा आत्मा का बप्तिस्मा इस पर आता है तो ये बीज का जीवन लाने के लिए विवश है अधिक समय नहीं हुआ जैसे मैंने फिनिक्स में बताया था मैं भाई जान शेरट से बाते कर रहा था मैं वहाँ पर था और उसने मुझे एक पेड़ दिखाया एक नीबू बंश का उसने उस पर बहुत सारे नीबू बंश के फल लगा रखे थे और उसने मुझे एक फंडा दिखाया इस आठी या नौ विभन प्रकार के फल थे और मैंने का भाई शेरट ये किस प्रकार का पेड़ है कहा एक संत्रे का पेड़ मैंने का क्यों नीबू और संत्रा और यहां खटा और चकोत्रा उसने का ये सारे नीबू बंश के फल है इनको साटा गया है ओ मैंने का मैं समझा अब अगले वस ये सारे संत्रे लाएगा ओ नहीं हर पेड अपना ही फल लाएगा हर डाली अपना ही फल लाएगी आप इसे बहुत से फल उगाने वाले जानते हैं यहां इस नीबू बंश की घाटी में ये अपना ही उगाएगी आप नीबू की डाली संत्रे के पेड़ पर लगा दें ये नीबू उगाएगा क्योंकि ये नीबू बंश का सभाव है फिर भी ये मूल फल नहीं उगाएगा और यही जो हमने किया है हमने मतसार के साथ कलम सांटी है और आदी आदी और प्रतेक में सांटी है यहां कैसे मेतोडिस कुछ और उगा सकता है सिवाए मेतोडिस बालक के कैसे कोई नामधारी बालक को छोड़ कुछ और उत्पन कर सकता है परन्तु यदि उस पेड़ ने अपनी मूल शाखा से कुछ उगाया तो यह संत्रा ही उगेगा और तब यदि परमेशर की कलीसिया में कुछ करता है तो यह मूल फिर से वापिस वचन पर ठीक वही यह होना ही है क्योंकि जीवन जो पेड़ में है और यह अपने ही प्रकार का उगाएगा अब हम पाते हैं कि अब वहाँ पर वो बड़ी कलीसिया युगों से होती हुई नीचे को आ गई अपने फल ला रही है और जैसे डालियां खाली हो जाती हैं यह उन्हें चाटते हैं संतिया हुना पंदरा अब कभी दाखलाता को नहीं चाटा उसने डालियां लेकर उन्हें चाट दिया क्यूंकि वो कोई फल नहीं ला रहे थी और हम येशु अपने ही फ़लों का चाहता है उसकी पत्नी को उसी प्रकार के बालक उत्पन करने हैं जो वो है तब यदि ये बालक उत्पन नहीं करती दुलहन बालक वचन के बालक तो फिर ये नामधारी की बालक है तब उसका पहला प्रेम संसार और नामधारी के लिए है वो उसमें वापे चले गए और ये वास्तिविक मूल नया जनम पाई हुए मसी उत्पन नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ पर उत्पन करने के लिए कुछ नहीं है जैसे कि आप नीबू की शाक लेते हैं और उसमें उसे साट देते हैं तो ये नीबू उत्पन करेगी परन्तु ये संत्रा उत्पन नहीं कर सकती क्योंकि ये आरम से उसमें नहीं है परन्तु ये आरम से अभी शिक्त है परमेशर के पूर्व ग्यान से पहले से ठहरा है हुआ और जनमा था इसे संत्रा ही उगाना है ये और कुछ नहीं उगा सकता परमेशर की जीवित कलीशा के साथ यही बात है जब समय आता है हर कोई आप परमेशर को कुछ आरम करने दें हर एक के पास गेंद है और वो चला गया समझे ये सदा से इसी परकार रहा अधिक समय नहीं हुआ कि मैं मार्टिन लूथर के इतेहास में पढ़ रहा था इसमें कहा गया ये विश्वास करना इतना अधिक कठी नहीं था कि मार्टिन लूथर कैथलिक कलीशा का विरोध कर सकता था और इसके पार हो सकता था परंट तो कहा कि विश्वास बात ये थी वो अपने सिर को उन सारी धर्मानता की बातों से उपर रख सकता था जो उसकी बेदारी में उसके पीछे थे और तब भी अपने नियावे चित पर सीधा खड़ा था समझे हर चीज नकल करना और सारी चीज़े उसके पीछे पीछे चली शिर्मती सेंपल मेकपरसन एमी सेंपल मेकपरसन को देखिए जिसने अपना मंदर यहीं रखा था हर प्रचारक महिला के पंक्स थे और बाइबल को भी उसी परकार से साथ रखा बस एक शारे रिक नकल वे मूल नहीं हो सकते थे इसी परकार से कलीशाएं भी नहीं हो सकती थी आप नगर में किसी कलीशा में कुछ होने दें और होने दें दूसरी कलीशा सेहन नहीं कर सकती उन्हें भी मिलता है समझें वे आरमब वाले नहीं रहे परमेशर का वचन मूल है ये वचन है और इसे अपने ही परकार को उत्पन करना है अपने ही परकार का अपने ही रुत्प में चुना हुआ पिता परमेशर के दौरा पहले से ठहरा है हुआ अब हम कलीशा में कैसे आ सकते हैं एक ही आत्मा के दौरा हम सब ने एक ही दिह में बबतिस्मा लिया मसी की दिह में जो की दौरा है वचन पविता आत्मा के दौरा उसमें बबतिस्मा लिया अब आईए धियान दे कि हम अंत्यम युग में हैं या नहीं Now we find out, if we turn back in Genesis, about the 5th chapter, you can also turn to Luke and find out, that Enoch was the 7th from Noah.